हाई फ्रेंज मेरी यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है गर्मिया सुरू होते ही जब हम किसी ठंडी चीज के बारे में सोचते हैं तो सबसे पहले नाम आता है मैंगो मिल्क से जोकि पीने में बहुत ही ज्यादा टेस्टी रखता है एक दम क्रीमी क्रीमी बहुत ही ज्यादा टेस्टी ये मेंगो मिल्क से बनके तयार होता है तो आज हम बनाएंगे परफेक्ट मिल्क से जोकि कुल पांच मिनट में बनके तयार होगा और इसे बनाना बहुत ही ज्यादा आसान है तो फ्रेंज वीडियो सुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि अगर आप चैनल के नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक, शेर, कमेंट जरूर करना और ऐस भी देखने के लिए वीडियो को फुल गौच कीजिए तो चलिए शुरू करते हैं तो मिल्क शेक बनानी के लिए यहाँ पर जरूरत हो कि हमें मैंगो की तो यहाँ पर मैंने मैंगो लिये हैं तो यहाँ पर मैंने तीन मैंगो लिये हैं आप अपने साब से ले सकते हो तो सबसे पहले हम इन मैंगो के छिल के उतार लेते हैं तो मैंगो शीरने के लिए एक बहुत यासन तरीका यह है कि इस तरह से आप इसके छिलके उतार वीजिए तो यह देखिए यहाँ पर मैंने जो मैंगो है उसके छिलका उतार लिया है और अब हमें इस तरह से गुटली से इसका जो मैंगो है उपर से जो गुदा गुदा है उसको इसमें काट कर इस तरह से हमें जार में डाल लेना है तो सारे मैंगो को मैं इसी तरह से काट कर और इसके जो गुदे को इसमें डाल लूँगी और एक हम इस तरह से मेंगो को काट सकते हैं उसके बाद इस तरह से मैं दूसरा तरीका बता रही हूँ इस तरह से मेंगो मैं इस तरह से कट वगा वीजिए और इस तरह से आप इस जार में डाल दीजिए तो आप चाहे जैसे भी इसको काट कर इस जार में डाल सकते हो तो मैंने दोनों ही तरीके बता दिये हैं और मैं सारे मैंगो को इसी तरह से इसमें डाल लूँगी तो यह देखिए यहाँ पर मैंने सारे मैंगो के गुदे को इसमें डाल लिया है और अब हम इसमें दूड डाल देंगे तो दूड आप अपने साथ से डाल सकते हो अगर आप गाड़ा मिल्क से पीना पसंद करते हो तो कम दूड डाल ये पर मैं यहाँ पर ज्यादा ही दूड इसमें डालूंगे क्योंकि मुझे थोड़ा पत्वा सा ही पसंद है उसके बाद यहाँ पर मैंने इसमें चीनी डाल दी है और अब मैंने इसमें आइस डाल ली है तो सारी चीजों को हमें इस तरह से इसमें डाल लेना है उसके बाद हमें इसमें ढ़कन लगा देना है और इसको पीस लेना है तो यह देखिए, यहाँ पर पिसकर मैंने तयार कर लिया है और यहाँ पर मैंने लिया है एक काँच का ग्रवास और अब मैं इसमें डालूंगी थोड़ी सी आइस इससे और भी जाला थंडा थंडा अच्छा लगेगा उसके बाद हम इस मैंगो मिल्क सेख को इसमें डाल देंगे तो देखिए एकदम गाड़ा क्रीमी सा बना है उसके बाद उपर से मैं डेकुरेट कर रही हूँ इसको काजू, बादाम के कत्रन और पिस्ते के कत्रन से उसके बाद ये देखिए हमारा क्रीमी, ताजा और ठंडा मिल्क सेख बनके त्रेडी है बहुत ही जादा पीने में टेश्टी रखता है एकदम बजार के जैसा ये बनकर तयार हुआ है आप इसको घर पर बहुत ही आसन तरीकी से बनाकर तयार कर सकते हो तो ये देखिए हमारा गाड़ा सा मिल्क सेख बनकर यहां पर रेडी है आप अपने साफ से गाड़ा या पत्वा बनाकर इसको तयार कर सकते हो पीने में बहुत ही ज़्यादा टेश्टी लगेगा और सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये मिल्क सेख की रेश्पी पसंद आई हो तो लाइक और कमेंट के साथ फ्रेंड दोस्तों को सेयर करना मत भूलना और अगर आप चैनल पे नए आयो तो चैनल को सस्क्राइब जरूर कर लेना तो मिलते हैं अच्छी से नए रेश्पी के साथ तब तक के रिए टेक किया थैंक्स पर बोचिंग